ये होसलों की उडान है पापा, हमने सुना की विवान आपको अवेली से निकालने की बात कर रहा था वो ऐसा कैसे बोल सकता है? हम बात करते हूं से आपको क्या लगता है उस चुहे विवान के कहने पर कल हम ये हवेली छोल कर चले जाएंगे? आप हमें जानते हैं सूरच, हमारी अभिविती को जानते हैं ऐसी धंकियां पर असर नहीं करते हैं मगर पापा अगर मगर का सवाई नहीं है कि काम करते हैं आपको और आपकी वो जो एसिस्टेंट है साहियक इमली, इमली हम आप दोनों को आठ बजे तक कल आठ बजे तक का समाई देते हैं उतना ही समाई है उस विवान ने भी हमें दिया है कल आठ बजे तक आप लोग हमारे जितने भी पेपर्स और पैसें विवान के पास पड़े हैं वो हमें लाकर देंगे आठ बजे तक अगर नहीं दे पाए तो हम उस विवान को यहीं यहीं जंदा जंदा लाश बनातेंगी यहीं सभी के सामने सुरज हम भी खोन खरावन नहीं चाहते हैं सच बोलना है लेकिन क्या कर सकते हैं सरुरत पड़ी तो हमें विवान को मारना ही पड़ेगा कोई चारा नहीं कोई चारा नहीं है पर चाहे पैसा चारिटी में हो या कहीं भी हो तो पैसे हम यू निकलवा देंगे तो विवान की जान आपके हाथ में है आप सुबह चार बजे ही आख खोल गई हे प्रभू को अरे विवान को बचा ले ना करू कमल नारन को कप ऐसा नहीं लोटा दिये कि जान पे बहुत बड़ा खत्रा हुई है इसलिए हमारे विवान को सब्भुत्ती देना क्यों कमल नारन को कप ऐसा वापस लोटा दे इमली यह है तुम्हारी सर्गी तुम्हारा पहला करवा चौथ है ना वैसे तुम्हें यह सर्गी देनी तो नहीं चाहिए कि तुम्हारा पती हमें और हमारे पती को इस हवेली से निकाल रहा है पर हम अपना कर्तवें कैसे भूल सकते हैं ना करेल आंई तुम्हें को ले मतिको लंडência है कि वैसे हमें बहुत ड़र लग रहा एए वो क्या है ना कि विवान जो कर रह आ है अच्छल topics कि तुम तु जानती हो कि कमल जी किसी को माफ नहीं करते हैं हम जानते हैं विवान नादान है पर तुम तो समझतार हो ना उसे समझाओ उसे समझाओ कि वो नादानी ना करें जी हम कोशिश कर रहें विवान को समझाने की इमली कोशिश नहीं कोशिश से कहीं ज़्यादा जरूरत है रंजरा जी अब समझने समझाने का वक्त नहीं रहा आप लोगों को आज राथ हविली खाली करके चाना ही पड़ेगा तुमें इनका कोई भी हुकुम आने की ज़रूत नहीं है और इस सब क्या लेकर रही हैं? तुमने वापिस क्यों नहीं किया हुने? विवान, इस सर्गी हुई हमरा पहला करवार चौत हुई है विवान और हम इस सर्गी को वापस लटा कर कोई अपसगु नहीं करना चाहते हैं इमली ये सब रस्मे ऐसे ही होती विवान, ये रस्म ऐसी हो या वैसी हो पर हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत साथा इसलिए हमने इस करवार चौत अपकी लंबी आयो के लिए रखी है और इसलिए हमने इस सर्गी भी ली और हम अपना व्रत पूरा करेंगे पता है एमली, कभी-कभी हमें तुम्हें देख कर बहुत ताजू होती हैं, एक वो एमली थी जो पात बात पर पिस्तॉल निकाल लिया करती थी और एक ये इमली जो प्यार करती है, इतनी भोली-भाली पत्नी का रूप है ऐसे सवेरे सवेरे इतनी परेशान क्यों लग रहे हो? कल आड़ मुझेर तक आप लोग हमारे जितने भी पेपर्स और पैसें विवान के पास पड़े हैं, वो आमेला कर देगे अगर नहीं दे बाए तो हम उस विवान को यहीं संदा संदा लाश बनातेंगी यहीं सभी के सामने अरे बताओ क्यों इतनी परिशान हो, क्या बात है? विवान, नुवारा पहला करवार चौत हुई आप अमका कोई तफा नहीं दिये अरे देंगे ना, बताओ क्या चीए तो विवान, हम दोनों ना मिलकर जीवर में बहुत पैसा कमाई सकत है हम दोनों जवान भी हुई है और हम दोनों के अंदर सक्ती में भूट हुई है इसलिए हम चाहते है कि अब कमल नारन को के पैसे वापस लोटा दो कट अलाता है बिवान लोटा दोना पैसे इम्री तुम जो कुछ भी मांग तुम्हें जो चाहिए हमें बोलो हम तुम्हें देने के लिए तैयार मगर हम कमल नारान को पैसा वापस नहीं करेंगे यह पैसा ही है जिसकी वज़े से हम आज तक बचे हुए और आगे भी बचा के रखेगा हमे इम्ली इम्ली तुम प्रत हमारे लिए रख रहे हमारी लंबी उमर के लिए और हम भी जो कुछ कर रहे है वो तुम्हारी लंबी उमर और कमल नारायन से सुरक्षा के लिए कर रहे है विवान सुरक्षा तो तब करोगे ना जब जिन्दा रहोगे मापी चाते हैं हम ऐसे ही आगे तुम्हारे कमरे में लेकिन बात ही कुछ ऐसी कमल नारायने आज रात आठ बज़ तक का अल्टिमेटम दिया तुन्होंने काया अगर उन्हें पैसे नहीं मिले तुम्हें चांद से मार देंगे माफेवा कमल नारायन जी ने बात हमें और सूरज पापको पोली है इसने गहरे पात मान रो हमारी हो तो ये बात है इसलिए तुम इतनी पधिशान है अगर हमसे तो कमल नराइन ने कुछ और काया ना उसने कहा है कि वो आज शाम तक हवेली खाली कर चला जाएका तुम लोगों को यकीन नहीं तो चलो हमारे साथ इम्री चाहे कुछ भी हो जाए किसी भी कीमत पर हम कमल नराइन को पैसा वापस नहीं करें के तुम पर अबाना हमारी बात सुनोओ इस खेल में और मजा ने लगा है वदा है क्यों कि ये धैर का खेल है सैन शक्ती की बढ़िग चाहे है कि अमल जी अम आपका मिल अपका लुटियां तो हम आप लगने लागाığını काई आपका केल उलट फड़ गया तो अमैं इस हवّईली से रखे जाना घड़ा तो वहाई के कि कहीं और मनाने की सोच भी नहीं सकते हैं अज अगर हम जिन्दा हैं तो सफ आपके करवा चौच दिने से मज़ें इस अब करवा चौच यहीं मनाएंगी इसी हवेली में आजाद दिने गई नहीं जाएंगी और दुन दाम से मनाएंगी आप लीजिये कर दो अले का है सबची माई क्या हुआ चकोरिया देख आज इतना बड़ा दिन है इतना सुब दिन आज करवा चौधे इदिन का इंतिजार औरे साल हम कर रहा थे और देखना जब से उराकसस उराकसस कमल नाराइड इस गाव में आया किसे ने भी करवा चौध की तायारी नहीं किया परसो राज जो कमल नाराइड ने किया उसने इसलिए किया ताकि बस्ती के लोग उससे डरना शुरू करे उसे फिर से भगवान की तरह पूझने लगे मगर उसे पूझने के लिए हम अपने असली भगवान को तो पूझना नहीं छोड सकते ना हम उसकी वज़ा से अपनी छोटी-छोटी खुशिया ने छोटी-छोटी त्योहार मनानों तो नहीं छोड सकते ना तुने अवरत रखा है बस्ती की सभी और तो निवरत रखा है तू देख हम क्या करते हैं हम अब ही आए चकोरिया बच्वाद दो दिन से तुने कच्छू नहीं खाया जाए दे ना फाल तुमें टंटा काहे कर रही है अब दुपेरे काहे जाए रही माई जब से वो कमल नायन वापस आया ना हमारी तो भूखी मर गई हमें अपने पेट से जादा उस पापी की चिंता है माई तुरुपना हम अब ही आते हैं कस्तुरिया हम फैक्ट्री जाये रहें बढ़े मालिक और उकी बेटी हाई नाजाने हम सभन से का काम करा है तो अपना खयाल रखना है जी आई ये ना काकी माई चकोर्याई पूजा का सामध हाँ माई उस कमलनारण को क्या लगता है कि वो हम सब की खुशया चीन लेगा हम सब उसके बंधुआ है आज हम उसे बता देंगे कि हमेंसे कोई भी उसका बंधुआ नहीं है अर इसलिए हमें पूजा का समान लाए आज सब ब्रत रखेंगे और आज करवा चौत की पूजा भी होगी यह ले माई सब और तो में बाटते चकुरिया तू भी तो ले तेरा भी तो करवा चौत है आज तला कहा हुआ है तेरा भी तक तू भी तो ब्याता है माई वकील साब के पास जाना है हमारे टलाक की पेपर्ज माई हमाते है हां जरूरी काम है अरे चकुरिया रोप कुछ खाई के तो जा वकील साब हमारा नाम चकुर है कमल नारंड के खिलाफ जो भी सबूत थे वो हमने ही आपको लाकर दिये थे जिहां, आमें अच्छी तरह से याद है, आपी ने उस बदमाश को कानून तक पहुचाने में साहिता की थी, मगर वो छूट गया वकील साब, हम यही जानने आए थी, कि यही जानने आए थी, कि कमल नारेन कैसे छूट गया और वो सबूत कैसे जल गया देखे, इसमें मुझे कोई बहुत बड़ी साजिश मालूम पड़ती है, क्योंकि जब उसे एक जेल से दूसरी जेल में शिफ्ट किया जा रहा था, तब ही उस गाड़ी में बलास्ट वा, जिसमें उसके केस के सारे पेपर्स और सबूत तो इसका मतलब यह है, कि अब हम कमल न करने और गाड़ी में बलास्ट करवाने में जो साजिश्ती उसमें कमल नारायन का हाथ था, मगर है रहानी की बात है कि जब वोट में गवाही के लिए तो उन्होंने कोई दूसरी कहानी सुना जिए, मुझे पूरा यकीन है कि उन्होंने अपना बयान जरूर किसी दबाव म कि आखर बदला हूँगा अच्छा वकील साब वो जेलर कहा है अभी उस दिन के बाद वो जेलर फिर से गाइब हो गया और आज तक इस बात का कोई पता नहीं चला कि वो जेलर किदर गया वो सकता है उस जेलर को मार डाला गया आजी हाब बिलकुर हो सकता है वकील साब क्या आप हमें यह बता सकते है कि कमल नारण को किस जेल से किस जेल में ले जाया जारा था जिस दिन वो हाथसा हुआ और बहर आने से पहले वो कौन से जेल में थे जी हाँ यह तो हम जरूर बता सकते है कि अरे सूरज बाबू आप क्यों तक रहे हैं हम अना लाइए कुलाड़ी दीजा हम अभी तुकड़े कर देते हैं है हुआ है हुआ है सूरज बाबू अपना गुसा इस तरह बेजान लक्रियों पर काहे निकाल जहें है हमने बहुत कोसिस की लेकिन विवान बाबू हमरी बात सुने के लिए तयार ही नहीं है उसकी समझ में निया रहा है क्या उसे अभी तक भरोसा है कि कमल लारायन हवीली छोड़ के चले जाएंगे अरे उल्टा वो उसकी जान ले लेंगे अगर उने पैसे नहीं मिले तो क्या पाहिए नहीं है आपका नाही समझ को यहा रहा है क्या पेवान को इबात कैसे समझाएं वह उपास हमेशा यह बोलते रहते हैं कि हुग अमल नारं प्रत करते उन्हान नए उसे माई चिनली बापो चिनली आशारी खुशिया चिनली अब कैसे समझाएं बेवान पाबु का, कि इस मगध उपक्यों पर कैसा खत्रम मंड़ा रहा है, मजी नहीं रहे, अपरी बातों को सुनने नहीं रहे, अज़ हमारा पहला करवार चौत है, पर हमी कैसा करवार चौत हुई है, जहां पर हमारी पती की जान खत्रम है, और जान कर अभी चाहा कर, अदिन कॉड़का भी कि यह कर सकते हैं एक काम हो सकता है, वो चकोर की बात ज़रूर्ब सुनेगा, चकोर से काओ करे वो झसे समझा लेगा, अरे कैसे सुनेंगे, प्यपान हम्री बात नहीं सुने, आपकी नहीं सुने हैं, अपकी नहीं सुनेंगे, और तु अग्वान करें कि उती थी कि पाप सुने परो तोनों की बात कैसे हुई है दीदी तो यह नहीं आई सकत है चकोर यह नहीं आई सकती है विवान तो जा सकता है ना भेजो उसे थागो चकोर तुम ठीक तो हुँ ना इक्मी ने बताई कि तुम गिर गई तो तुमें चोट लगी है वो करवा चौत में लगी हुई यह आनी ही पाई वान हम बिलकुल ठीक है हमें कुछ नहीं हुआ है यह इमली बीना छोटी सी बात का बतंगड बना देती हमारा बस जरा सा पैर प्यूसला था और कुछ नहीं है थैंक गॉड तुम ठीक हुआ हन्ना हम तो डर गई थे विवान बच्पन से हम दुनों ने हमेशा एक दूसरे की बहुत चिंता किये हम दूनों ने हमेशा एक दूसरे की हर बात को माना है है ना? हाँ जो तुमने कहा वो हमने माना और जो हमने कहा वो तुमने माना इसलिए एक बात और माना चलो जल्दी से कुछ खा लो काकी ने बताया हमें कि कल से कुछ नहीं खाया तुम जब तक हमें कमल नरायन से चुटकारा पाने का कोई रास्ता नहीं मिल जाता हम ना तो कुछ खा सकते हैं, न पी सकते हैं चकुर कमाल नारायन से चुटकादे का रास्ता हमने निकाल लिया वो उनकी पतनी रंजना जी और रागनी को आज रात तक हविली से निकाल दिया जाएका दिवान हमें मालूम है कि तुम क्या कर रहे हैं किसी से शला मशवरा किया तुमने इतना बड़ा फैसला अकेल simulator का कम नारायन को हवेली से बहार निकालनी का Šakur हमने जो भी फैसला लिया है उस ही में सब की भला है अगर कमल नारान हवëली में रह तो दिपानों का जीना मुशकिल कर देगा और तुम आज रात आट बज़े तक तुम्हें उनके पैसे नहीं दिये, तो वो तुम्हें गोली मार दें, फिर उन लोगों को क्या होगा, जिन्हें बचाने तुम निकले हो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा, अगर उसे हमें मारना होता तो तब ही मार देता न, कुछ नहीं किया उसने, अर कि वो हमसे डरा हुआ है, अगर वो हमें मार भी देगा तो तो बैंक का सारा पैसा उसे नहीं मिलेगा, इसलिए वो हम पर वारी नहीं करेगा, तुम क्यों नहीं समझ रहे हो विवान, कमल नारायन एक बहुत पहुचा हुँ अखिलाडी है, वो कोई भी काम बिना सोचे संज नहीं करता है, वो बहुत बड़ा खेल खेल रहा है तुम्हारे साथ, अरे वो कोई भी केल खेलने की पोजीशन में नहीं है, उसका और उसकी बीवी का समान हवेली के हाल में रखा है, और वो शाम तक हवेली से चले जाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, तुम जद क्यों क तो अब समझें, अब हमारी समझ में आ गया है कि इमली ने हमें या क्यो बेचा है, ये चोट ये गिरना ये सम नाटक था चाकुर, तो वो क्या करती विवान, वो तुम्हारे लिए इतनी परेशान है कि तुम सोच भी नहीं सकते, उसका पहला करवा चोथ है, और खुष होन अब हमें नाकते, तुम्हें कुछ हो जाये विवाने, हमें भी यही डर है कि उसे कुछ न हो जाये, सूरण जिजो इस तूपड प्लैन बनाया है कि वो कमल नहीं को धोका देगा, उसमें उन दोनों की जान को खत्र है, और हम नहीं चाहते कि कि कमल नहीं बस्ती के आस पास अर वो पैसा जब तक हमारे पास है तब तक हमारा परिवार सुरक्षित है, जिसन वो पैसा चला जाएगा ना, किसी की सुरक्षा की गारेंटी नहीं होगी, और एक और बात चको, इमली हमारी पत्नी है, हमारा परिवार है, और हमारे परिवार की सुरक्षा के लिए हमें कि किसी की सलाने चाहिए हम जारें आज करवा चौत का वरत है जहां हर पतनी अपने पती के लंबी उमर के लिए प्रातना करती है तो जब तक भगवान हमारी प्रातना नहीं सुनेंगे हम प्रातना करते रहेंगे कर्वान करते लिए प्रातना करते लिए प्रातना करते लिए यह प्रातना था जयते है बहुत सुन्दर लग रही है विस सारी में परिफान हमने आपके साथ बहुत से सपने सजा है जनम जनम साथ रहने का सपना हमारा एक छोटा सा बच्वा हो उका सपना हमारी जिन्दकी हमेसा सुखी और शांती से बीते है उसका सपना परिवान अब अमका बहुत टट लग रहा है कि कहीं हमारी सपने तूट ना जाए परिवान हमारी बात मान लो और कमल नारान को कि सारे पैसे वापस लोटा तो आप अमका जिस्पी हाल में रखे है ना हमो खुष रही है बहुत कुष रही है उसब नहीं चाहिए और अपके सर बे तलवार रहे अपके सब्सक्राइब नहीं चाहिए इमली तुम बिना वज़ डर रही है ऐसा सोचो जिसके पत्मी तुमारे जैसे है जो अपने पती के लिए व्रत रखे उसकी सुरक्षा उसकी लंबी उमर के लिए प्रात्ना करे उसे कुछ उ सकता है कि हमें गुज भी नहीं होगा पर हमें पूरा यकीन है कि आज कि शाम इस हवेली में सुख और शांती का नया अध्याय शुरू होगा और जिस चांद को देखके तुम उतना वरत तुड़ोगी नए जीवन का चांद होगा उसे इश्वेल परोसा रखो वो हमारे साथ इमले पिठिया जल्दी आओ सारी स्वागने जम्मा हो गई है और चांद भी निकलने वाला है पूजा अरम होने वाली है जल्दी आजाओ जाओ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कि आप हमसे दोरी रहें तो अच्छा है आईए मा आपको आपकी जगा दिखा देते हैं अच्छा कर दो कर दो कि अच्छा हाई तु नहीं आएगी का? पूजा का समय हुए गवा है तुने रख्ञा है ना? वरत तो नहीं रखा इसने, अगर दो दिन से इसने कच्छु नहीं खाए तो उबी तो वरत ही हुआ ना? झाल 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 कि गर्जा मौसी रानीव कमल नराइन जी और उनके परिवार का समान लिक रही हुआ उनके जाने का समय हो गया कि अध्यान करें नाराण जी यहां से चुपचाप चिले जाए और अमरे विवाद को कच्यों आँ हम भी एक चाहते हैं कि यह लोग यहां से चुपचाप चले गए क्या हुआ हमारे अकाउंट में तुह लोगोंने पैसे ट्रांसफर करवाए है यह क्या बखवास हो लिए पापा ये रंजना जी ने जब से विवान को धोका दिया है इसका दिमाग खराब हो गया बावला हो गया यह इसलिए पैसे ट्रांसफर होने में इतनी देर लग रही है कि अवसादमी के सामने गिडगराने की ज़रुवत नहीं है कामला रांटी आप यहां से चुप चाप जाएंगे हम पुलिस को बुलाएं क्योंकि पैसे तो आपको मिलने से रहे है इनका समान्या से भार निकाल के फेकियन के जाने का समय हो कि यह हवेली में रहने लायक नहीं है थे लायक नहीं है पूर अपटेश लोगन तो चल्सटव डॉन्ताम में डट-ाहिएंगे है on facebook.com slash colors tv follow us on twitter.com slash colors tv for more updates log on to colorstv.in.com like us on facebook.com slash colors tv follow us on twitter.com slash colors tv